प्योर थार पारकर, हैवी बोडी, बारी भरकम कदकाथी, डील दोल काफी हैवी है, बड़े साइस का अडर है, लंबे मुठिया थन है, और बोडी का स्ट्रक्चर, हाइड लेंद्स आप देख पा रहे हैं, काफी शानदार, उम्दा क्वालिटी की गाय है, बड़े साइस की नाभी, सुन्दर बड़ा गलकंबल, और जो थनों की साइस शेफ बीच की दूरी कफी शानदार है, नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं, फार्म टोक, और मैं जैपाल सिंग राठोड, हर घर देशी गोवन्स, हर खूंटे देशी गोवन्स, इस मुहिम को पूरा करने क आज मैं आपके लिए थार पारकर नसल की बेहब सुन्दर हैवी बोटी स्टक्चर की गाहे पर वीडियो लेकर आया हूं, यह आप खाली बाल्टी देख सकते हैं, आपको लाई मिलकें दिखाएंगे, चारो थनों की दार आपको चेक करकर दिखाता हूं, आप देख सकते है इतनी मोटी दार आपने शायदी पहले कहीं किसी देशी गोवर्स में देखी होगी, आप देख सकते हैं, जो चारो थनों की शायदी शेप काफी शांदार है, दार शांदार मोटी है, ऐसी मोटी दार की गाहे आपने पहले कहीं नहीं देखी होगी, यह चोते तन की दार दे वे इसी वज़े से possible है कि इसके थनों की दार काफी मोटी है जो दूद निकालने के समय को काफी कम कर देती है इतनी अधिक दुदारू गाएं यदि आपको ऐसे मोटी दार की मिले तो जो दूद निकालने का समय वे काफी कम हो जाएगा काफी सुंदर कदकाटी की गाये है साथी जो इसकी लेवटी अडर का साइज है वे भी काफी बड़ा है ऐसी हैवी मिल्किंग वाली गायों का हाडर साइज साथी जो बोड़ी का स्ट्रक्चर भी है वे काफी हैवी मिलता है इस गाये की हाइड भी काफी शांदार है लंबी प जिटनी इस गाय की दूद्ध चपी आपको कम देखने को मिलती है इस घाय के बारे में थोड़ीया आपको जानकारी दे दूँ this गाए सेकंड लेक्टेशन में है यानि कि दूसरे ब्यात के अंदर है और पांच दिन इसे ब्याए हुए है पांच दिन पहले इसने एक सुन्दर लोटरी को जनम दिया है लोटरी इस वजह से है कि यह फीमेल काफ है लेकिन आपकी यहां पर दो चोईस कंप्लीट पूरी हो र किमाण यानि की थारपारकर नसल की गाए और साइवाल नसल की बचटी आपके लिए दोनों चोईस काफिए अच्छी पूरक है इन में दूछ छमता कीarchy हैं तो गाये की जो दूछ छमता है वह काफिए अधिक है उसके एकोडिंग जो साइवाल नसल की बचडी है उसकी भी दूठ चमता के बारे में आप विशे में देख पाएंगे ऐसी दूठ चमता वाली गायों के नीचे यह दी फीमेल काफ हो तो वे एक शांदा चोईस हो सकती है इस गाये को संतवीर सिंग कंग जो विलेज केशरी सिंगपूर डिस्टिक्ट श्रीकंगा जानगर राजस्तान के रहने वाले हैं वे सेल के लिए अवेलेबल करवा रहे हैं शांत सरल सभाव में और ऐसी हाइट लेंद लिए वे गाये कम ही देखने को मिलती हैं संत्वीर सिंग कंग जी का मोबाइल नंबर है नाइट टू एट जीरो टू सिक्स नाइन जिरो एट ए जानगर आप इस गाये को खरीदने की चुक है तो आप यहां पर खुद उपस्तित होकर इस गाये की लाइव मिल्किंग अपने आथ से करकर देख सकते हैं यह गाये बड़े शान सरल सभाव की है साथी ऐसी दुदारू देशी गोवन्स बड़ी सस्ती है यानि कि इनकी कीमत भी काफी जाये जोर अच्छी रखी गई आप देख सकते हैं दो चार मिनट की बातचीत में इबाल्टी कंप्लीट फिल हो गई है आपको यह दूद कांटे पर तोल कर दिखाया जाएगा संतवीर सिंग कंग जी ने इस गाये की कीमत 65,000 पर डिमांड की है और पांस दिन की गाये में यह आप खाली बाल्टी देख सकते हैं खाली बाल्टी कांटे पर रखकर जीरो किया जा रहा है आपको इसका दूद तोल कर दिखाया जाएगा जैसा संत्वीर सिंग कंग जी ने बताया कि साड़े तेरा लीटर से अधिक इसका दूद अभी तयार है पांस दिन की आप देख पाएंगे कांटे पर दूद तोलने के पच्चात कितना हुआ है जिससे आपका विश्वास बड़े देशी गोवन्स के परती हमारी कोशिश है कि ऐसी देशी गोवन्स को बढ़ावा दिया जाए आप इस मुहिम में शयोग करें इन वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें साथ ही लाइक जरूर से करें यह बाल्टी कंप्रीड फिल हो गई है आप देख सकते हैं जाग हैं लेकिन कांटे पर तोलकर दिखाया जाएगा इसका वजन आपको बताता हूं यह 6 किलो 750 गराम है यानि कि यह 13.5 लिटर दूद है धन्यवाद दोस्तों